कृषि के इस विशेष अंक पर मैं गेहूं की फसल के बारे में चर्चा करने के लिए आपसे रूबरू हुआ हूं। पिता तुल्य बुजुर्गों, नौजवान साथियों, पिता मातृशक्ति, माताएं और बहनों को सादर प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। गुरु कृपा सीड के इस यूट्यूब चैनल पर मैं सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मैं गुरबाज सिंह डबरी आप सभी को यूट्यूब चैनल के लिए आपको आमंत्रित करता हूं कि आप इस यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भविष्य में हम कोई भी वीडियो अपलोड करते हैं आप उससे लाभान्वित हो सके। दोस्तों, गेहूं की उन्नत किस्मों में पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना का विशेष स्थान रहा है। पंजाब कृषि विश्वविद्यालय, पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना ने उन्नत तीन सौ तरतालीस एक उम्दा किस्म दी थी, जिसने लगभग पंद्रह साल किसानों तक, किसानों के दिलों पर राज किया और उसने भरपूर उत्पादन दिया। उसी की पंजाब कृषि विश्वविद्यालय की जो किस्में हैं उसके ऊपर विस्तृत चर्चा चर्चा कर रहे हैं। पंजाब कृषि विश्वविद्यालय की जो प्रमुख फसलें हैं उसमें उन्नत तीन सौ तरतालीस जो पुरानी आती थी उसमें जीन डालकर उसमें जो पीला रतुआ आता था उसको ख़त्म कर दिया गया है और उसको उन्नत पी बी डब्ल्यू तीन सौ तरतालीस के नाम से दोबारा से रिलीज़ किया गया है। उसका बीज आपको आसानी से मिल जाता है। पी बी डब्ल्यू दो, पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास को भी जीन डाल दिया गया है, उसके, उसमें उत्पादन स्तर को बढ़ाया गया है। उसका नाम भी उन्नत पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास है। साथ ही साथ दो हज़ार तेरह में रिलीज़ हुई स्टेट रिलीज़ वैरायटी है पी बी डब्ल्यू छः सौ सतहत्तर, ये बहुत अच्छी किस्म है। हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश में इसका अधिक से अधिक सत्ताईस क्विंटल तक उत्पादन लिया जा सकता है। इसी के साथ साथ हाल ही में रिलीज़ पी बी डब्ल्यू सात सौ बावन बहुत अच्छी किस्म है। ये किस्म दोस्तों पछेती कैटेगरी में रिलीज़ की गई है, लेकिन हमने इसका उत्पादन पच्चीस अक्टूबर में हमने इसको बिजाई किया था और ये जो किस्म है ये दूसरी किस्मों के बराबर जाके निसरी थी। इसका उत्पादन हमने अट्ठाईस क्विंटल तक लिया है अपने फील्ड के ऊपर। यह एक बहुत ही अच्छी किस्म है पी बी डब्ल्यू सात सौ बावन। मेरा सभी किसान भाइयों से अनुरोध रहेगा कि आप पी बी डब्ल्यू सात सौ बावन का आप बिजाई ज़रूर करें। पंजाब का ये जो पंजाब कृषि विश्वविद्यालय की वैरायटी है ये नाभा है, उनका सीड प्रोडक्शन फार्म है, वहाँ भी उपलब्ध है और फतेहगढ़ साहिब में नारायणगढ़ फार्म एक अमलोह के पास है, वहाँ भी इसका बीज उपलब्ध है। और उनके जो कृषि विज्ञान केंद्र हैं सभी पंजाब कृषि विश्वविद्यालय के, वहाँ पर बीज उपलब्ध है। आप इंटरनेट से, वेबसाइट से उनका दूरभाष नंबर ले सकते हैं, उनका मोबाइल नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर ले सकते हैं, ताकि जो आप उनसे संपर्क करके इन वैरायटियों का बीज ले सके। इसी के साथ साथ दोस्तों सात सौ बावन आती है, सात सौ पच्चीस उनकी एक वैरायटी आती है, वो भी एक बहुत अच्छी किस्म है, उसका भी आप भरपूर उत्पादन ले सकते हैं। उन्नत पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास पछेते में आती है। हालांकि किसान भाई 10 नवंबर से इसकी बिजाई शुरू कर लेते हैं और इसकी बिजाई दिसंबर तक चलती रहती है। ये इस वैरायटी की बहुत खूबसूरत है, खूबसूरती है, फ्लेक्सिबिलिटी है। लेकिन किसान, जो किसान 10 नवंबर के आसपास बिजाई करता है, वो इसका उत्पादन 28 क्विंटल तक भी ले सकता है। ये बोनी किस्म है, ये गिरने की समस्या नहीं है और लॉजिंग की दिक्कत ना होने के कारण इसमें इन सभी किस्मों में जितनी भी मैंने किस्में आपको पी बी डब्ल्यू उन्नीस तीन सौ तरतालीस, पी बी डब्ल्यू पाँच सौ पचास, सात सौ बावन, छः सौ सतहत्तर, सात सौ पच्चीस, सात सौ तेईस और छः सौ सतहत्तर, सात किस्में मैंने आपसे बात करी पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना की। इनमें पीला रतुआ और भूरा रतुआ नहीं आता है। इसमें कंग्यारी रोग और करनाल बंट आने की भी समस्या नहीं है और ना ही इनमें लॉजिंग की दिक्कत है। किसान भाई इन किस्मों का बीज ले सकते हैं, आप यूनिवर्सिटी से संपर्क कर सकते हैं। जिन किसान भाइयों को उन पी डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी या डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस नहीं मिल रहा है, मेरा अब उनसे अनुरोध कर, कर रहा हूं कि वो अगले साल इसका बीज ले सकते हैं। कृपया जल्दबाजी ना करें, आप इसमें बीज कम मात्रा में उपलब्ध है मार्केट में। कई बार किसान को गलत बीज दिया जाता है, डुप्लीकेट बीज दिया जाता है और उससे पैसे पूरे लिए जाते हैं, जिससे किसान को आर्थिक हानि का सामना करना पड़ता है। इसलिए ऐसा कदापि ना करें कि आपकी फसल ख़राब हो जाए। आप सिर्फ कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा अनुमोदित किस्में, जो मैंने अपने पंजाब कृषि विश्वविद्यालय की बात करी है, आप उन्हीं की ही किस्मों का प्रयोग करें, या आप हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की डब्ल्यू एच ग्यारह सौ पाँच उस वैरायटी का बिजाई कर सकते हैं, वो भी एक बहुत अच्छी किस्म है। और साथ के साथ अगर किसान भाइयों को कुछ बीज उपलब्ध होता है बीज उत्पादन के लिए, आप भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान से, भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान करनाल से डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी, डी बी डब्ल्यू दो सौ बाईस का बीज आपको दस दस किलो के आसपास मिल जाएगा। आप उसका बीज उत्पादन करें, अगले साल अपने उसको मेटेलिक बिल में रखकर अपने नेक्स्ट अगले साल आप उसका भरपूर उत्पादन ले सकते हैं अधिक मात्रा में बिजाई कर कर। तो इसी के साथ ये वार्ता आपसे साझी करी है। उम्मीद करूंगा कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। कमेंट में ज़रूर लिखें आपको जिस फसल के बारे में, गेहूं के जो भी किस्में के बारे में जानकारी चाहिए, मैं उसके ऊपर आपको जान दे, जानकारी देने के लिए आपकी सेवा में हाजिर होता रहूँगा। इसी के साथ वार्ता को वार्ता को विराम देता हूँ। जय जवान, जय किसान।